हमारे स्वार्मंदल के बारे में बहुत सारे interesting facts हैं जो काफी especially to hell जनक हैं इन को आपको जरूर जानना चाहिए This is facts with Veer जी एड इस वीडियो में मैं आपको रहिवारे स्वार्मंदल के बारे में कुछ amazing facts बताओंगा चलिए शुरू करते हैं Number 1 Planet and Moon that can float in water Saturn का एक moon है जिसका नाम है Hyperon ये आपको थोड़ी spongy दिखती होगी ये तो ठीक है पर amazing बात ये है कि इसका जो घनतव है वो पानी से भी आदा है अगर हम लोग इतना बड़ा bathtub बना दे जो इस moon से बड़ा हो और अगर आप उस bathtub में इस moon को डाल दो तो ये पानी में तैरने लगेगा Planet Saturn यानि शनी ग्रह का भी कुछ ऐसा ही property है क्या है कि Saturn solid कम और gases से जादा बना हुआ है और जादा तर gases का घनतव पानी से कम है इसलिए आप Saturn को पानी में डुबा दोगे तो ये भी तैरने लगेगा हम लोग ये तो जानते हैं कि planets का अपना moon होता है जैसे Jupiter का Europa, Mars का Phobos, Earth का moon पर क्या कोई asteroid है जिसका अपना moon हो सकता है Generally asteroid का कोई moon नहीं होता है वो तो खुद moon से छोटे होते हैं पर amazing बात ये है कि 243 IDEA नाम का एक asteroid है जिसका अपना moon है उस moon का नाम है ductile ऐसा एक ही नहीं करीब 127 asteroid हैं जिनका अपना खुद का moon है नमबर 3, Eris Pluto के साथ साथ Solar System का एक और dwarf planet है जिसका नाम है Eris ये Pluto से भी 3 गुना जादा दूर से सूरज को चकर लगाता है और जैसे धरती को सूरज को चकर लगाने में एक साल लगता है Eris को सूरज को चकर लगाने में 570 साल लगते हैं नमबर 4, Ganymede वैसे तो Jupiter के 67 moons हैं पर Ganymede उनमें से सबसे largest है अगर ये moon Ganymede सूरज का चकर लगा रहा होता तो ये सबसे smallest planet भी नहीं होता क्योंकि ये moon Mercury यानि बुद्ग रह से भी जादा बड़ा है नमबर 5, V77-4104 सूरज से सबसे farthest planet कौन सा है? Pluto? नहीं आप तो कहोगे मैंने अभी तो Eris के बारे में आपको बताया अगर मैं distance wise planet का नाम दूँ जो दूसरा dwarf planet जो Pluto से दूर है उसका नाम है Cheron उससे भी दूर है Varuna उससे भी दूर है Mik Mik उसके बाद आता है Eris उसके बाद आता है एक planet जिसका नाम है 2012 VP-113 पर कहानी अभी नहीं खतम होती उसके बाद आता है एक planet जिसका नाम है Sedina और finally उसके बाद आता है planet जिसका नाम है V77-4104 इसकी खोज 13 अक्तूबर 2015 में हुई ये प्लैनेट एक बेल्ट में एक्जिस्ट करता है जिसे हम ओट क्लाउड कहते हैं और ड्वाफ प्लैनेट आईरेस जिसके बारे में मैंने आपको बताया उससे भी 500 गुना जादा दूर से सूरज का चकर लगाता है मतलब की करीब इतने किलोमीटर दूर से और अजीब बात ये है कि आस्ट्रोनॉमर्स को भी अभी तक पता नहीं चला कि इन ड्वाफ प्लैनेट की फॉर्मेशन कैसे हुई लाइक, कमेंट और शेयर करना मगभूलिएगा और अगर ऐसा इंट्रेस्टिंग कॉंटेंट चाहिए तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए थांक्स फॉर वाचिंग और मिलते हैं अगली वीडियो में